Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS application development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने किसी WebAPI से जो इमेजेस के रिलेटेड यूआरएल का डेटा है वो फेच करना है और इमेजेस को यूआरएल के थ्रू डाउनलोड करवाना है मल्टीपल इमेजेस को with the help of SDWebImage Library. और जितनी भी इमेजेस हमने फेच की होंगी, डाउनलोड की होंगी WebAPI के थ्रू, वो सारी इमेजेस को हम राउंड शेप के अंदर जो है CollectionView की हेल्प के साथ ग्रिड की फॉर्म के अंदर जो है उसे डिस्प्ले करवाएंगे एप्लीकेशन के अंदर। तो चलिए, मेरे पास सिमुलेटर के अंदर एक लाइव रनिंग एग्जांपल है, पहले मैं आपको उसकी वर्किंग दिखा देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा आप कैसे बड़े ही इजी एंड सिंपल वे के साथ इस तरीके की जो एग्जांपल्स हैं वो अपनी iOS devices के लिए Xcode के अंदर Swift लैंग्वेज की हेल्प के साथ डेवलप कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक एप्लीकेशन का जो डिज़ाइन है वो पहले से ही रेडी रखा हुआ है। और अगर बात करें ऊपर टाइटल बार की, तो इसमें लिखा हुआ है SDWebImage Library and WebAPI। और नीचे आप देख सकते हैं मैंने किस तरीके से इमेजेस को WebAPI से फेच किया है और इस तरीके से मैंने ग्रिड की फॉर्म के अंदर उसे डिस्प्ले करवाया हुआ है with the help of CollectionView। और अगर बात करें WebAPI की, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। एक वेबसाइट है dog.ceo, इसके डॉग API में चलते हैं, डॉक्यूमेंटेशन में चलते हैं और आप देख सकते हैं बाय ब्रीड एक WebAPI है जो हमें इस तरीके का जो डेटा है, जिसमें आप देख सकते हैं इमेजेस के जो यूआरएल्स हैं वो हैं, वो जेसन फॉर्मेट में हमें अवेलेबल करवाती है। अगर मैं एक इमेज आपको यहाँ पे यूआरएल के थ्रू ओपन करके दिखाऊं तो आप जान पाएंगे कि किस तरीके से इमेज जो है वो यहाँ पे निकल के आती है। इसी यूआरएल की हेल्प के साथ हमने डेटा को यहाँ पे आप फर्स्ट इमेज को देख सकते हैं, डेटा को हमने फेच किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इमेज बिल्कुल मैच करती है। और इमेजेस को डाउनलोड करने के लिए हमने खुद से कोड ज़्यादा नहीं लिखा, हमने डायरेक्टली SDWebImage Library जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं गिटहब पे, मैं इसको दिखा देता हूँ आपको, SDWebImage Library, आ, यहाँ पे मैं गूगल पे सर्च करके दिखा देता हूँ एक बार आपको।
तो ये बेसिकली हमने Cocoapods के थ्रू जो है इसको इंपोर्ट किया है, एम्बेड किया है प्रोजेक्ट के अंदर। तो ये हमें असिंक्रोनस इमेज डाउनलोडिंग की जो फैसिलिटी है वो प्रोवाइड करती है। इसमें फ़ायदा ये है कि आपको कोड लिखने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, सारा जो फंक्शन को जो हैंडल करने का काम है वो ये लाइब्रेरी खुद से करेगी। आपको सिंपली जो इसके रिक्वायर्ड फंक्शंस हैं उनको कॉल करना है और आप डायरेक्टली इमेजेस को जो है डाउनलोड करवा सकते हैं किसी भी यूआरएल से। तो इन्हीं कंपोनेंट्स की हेल्प के साथ हमने ये वाला जो एप्लीकेशन का जो डिज़ाइन है वो इम्प्लीमेंट किया है। आप देख सकते हैं, इसको आप जैसे चाहें स्क्रॉल कर सकते हैं। तो ये है हमारी आज की एग्ज़ाम्पल, और प्रैक्टिकली तो आपने देख लिया है किस तरीके से ये एग्ज़ाम्पल वर्क करती है। अब हम थ्योरी के रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट टर्म्स हैं उनके बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं, क्योंकि आपको पता ही है जितने भी ट्यूटोरियल्स मैं अपने चैनल के ऊपर अपलोड करता हूं तो मैं आपको हर एक एप्लीकेशन को प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करने से पहले उसकी जो इम्पोर्टेंट थ्योरी के रिलेटेड जो टर्म्स होती हैं उनके बारे में ज़रूर गाइड करता हूं, ताकि चैनल के Members जो हैं वो गूगल पे सर्च करके इनके बारे में और भी ज़्यादा जो इन्फॉर्मेशन है वो गेन कर पाएँ। तो सबसे पहला जो कंसेप्ट है वो है एस डी वेब इमेज। तो ये बेसिकली एक लाइब्रेरी है जिसको हम Cocoapods के थ्रू भी जो है प्रोजेक्ट में एम्बेड कर सकते हैं, और इसका जो सारा सोर्स कोड है वो गिटहब पे इस तरीके से अवेलेबल है। और ये basically asynchronous image downloader with cache support एक फीचर या कह सकते हो, इसकी जो वर्किंग है वो इस तरीके से काम करती है कि आप इसको यूआरएल प्रोवाइड करके इमेजेस को डाउनलोड करवा सकते हैं इंटरनेट की हेल्प के साथ, और इन्हें एम्बेड कर सकते हैं यूआई इमेज व्यू के अंदर। तो ये एक अच्छी लाइब्रेरी है, बहुत ही अच्छी लाइब्रेरी है अगर आप असिंक्रोनसली इमेजेस को डाउनलोड करना चाहते हैं और उन्हें एप्लीकेशन की मेमोरी के अंदर टेम्परेरी स्टोर करवाना चाहते हैं with the help of cache support. ये तो थे बेसिक इसकी वर्किंग। अब अदर फीचर्स भी ये प्रोवाइड करती है लाइब्रेरी। वैसे तो काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ पे आप देख सकते हैं, आ, यहाँ पे रीड आउट कर सकते हैं आप कितने सारे फीचर्स ये वाली लाइब्रेरी प्रोवाइड करती है। मगर जो बेसिक फीचर्स हैं वो है asynchronous memory disk image caching with automatic cache expiration handling, image loading indicator भी आप एम्बेड कर सकते हैं, इमेज लोडिंग ट्रांजिशन एनिमेशन भी अप्लाई कर सकते हैं। और ये वाली लाइब्रेरी हमें गारंटी देती है कि एक ही यूआरएल से ये जो है डेटा को बार-बार डाउनलोड नहीं करेगी और ये भी गारंटी करती है लाइब्रेरी कि जो इनवैलिड यूआरएल होगा, जो बोगस यूआरएल होगा, उसको ये बार-बार उससे डेटा को फैच करने की कोशिश नहीं करेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, जो मेरी नेक्स्ट कंसेप्ट या टर्म कह सकते हो वो है UICollectionView. तो iOS के अंदर बेसिकली ये बिल्ट इन क्लास है UICollectionView, जिसको डिज़ाइन किया गया है ताकि आप मैनेज कर पाएँ ordered collection of data items को एंड उन्हें प्रेजेंट कर पाएँ कस्टमाइजेबल लेआउट की फॉर्म के अंदर। एक काफ़ी फ्लेक्सिबल वे प्रोवाइड करता है CollectionView ताकि आप यूज़र को कंटेंट अच्छे से जो है प्रेजेंट कर पाएँ। और इसकी जो वर्किंग है वो सेम टेबल व्यू की तरह ही है, ये भी किसी डेटा सोर्स से डेटा लेता है CollectionView और उसे डिस्प्ले करवाता है with the help of cell layout and supplementary views. अगर कहीं पे भी एप्लीकेशन के अंदर आप डेटा को ग्रिड की फॉर्म के अंदर डिस्प्ले करवाना चाहते हैं तो आप इजीली कस्टम लेआउट जो है वो यूज़ कर सकते हैं CollectionView के साथ। तो फ्रेंड्स, ये तो थी थ्योरी के रिलेटेड एक दो टर्म्स जो आपके लिए जानना काफ़ी इम्पॉर्टेंट था। अब हम देखेंगे कि इस एग्जाम्पल को हमने प्रैक्टिकली कैसे इम्प्लीमेंट करना है। तो उसके लिए सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ, इस पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज़ कर देता हूँ। एक नए प्रोजेक्ट के साथ यहाँ पे बिल्कुल बिगिनिंग से इसकी जो इम्प्लीमेंटेशन है वो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले सिंगल व्यू ऐप आपने एक इम्प्लीमेंट करनी है। प्रोडक्ट नेम के अंदर आज की एग्जांपल का जो भी नेम आप देना चाहते हैं वो यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। तो मैं अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे एक नेम प्रोवाइड कर देता हूँ, S D web image web A P I collection view. और नीचे आप कोई भी कॉन्फ़िगरेशन आपको करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपने जो लैंग्वेज यूज़ करनी है वो करनी है Swift, इस तरीके से। और नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। अब आप अपने लैपटॉप के अंदर कहीं पे भी एक फ़ोल्डर क्रिएट कर सकते हैं ताकि आज की एग्जांपल का जो सारा सोर्स कोड है उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जो है वो सेव हो पाए। तो मैं इस तरीके से एक फ़ोल्डर क्रिएट कर देता हूँ और इस फोल्डर के अंदर पूरे का पूरा प्रोजेक्ट जो है वो क्रिएट कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोजेक्ट मेरा जो है वो क्रिएट हो चुका है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो Swift का वर्जन है यहाँ पे वो है मेरे पास 5, और अगर बात करें xcode की तो ये है 10.2.1। अगर आपके पास इससे हायर वर्जन है तब भी आप इस एग्जाम्पल को इसी वे के साथ ईजिली डेवलप कर पाएंगे। और जो मेरे पास लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर अब हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो video ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे बढ़िया जो मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इनकेस कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें यूट्यूब की वीडियो के नीचे या फिर हमें डायरेक्टली ईमेल कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपकी जो भी क्वेरी होगी उसका जो रिप्लाई वो जितनी जल्दी हो सके आपको दे पाएँ। अब आप देख सकते हैं जो मेरी यहाँ पे मैं एक बार ऐप को ओपन करके दिखा देता हूँ कि जब तक इमेज डाउनलोड नहीं होती तब तक हमने इमेज के ऊपर जो है एक डिफ़ॉल्ट इमेज जो है वो प्लेस की है, जिसको आप एम्प्टी इमेज भी कह सकते हैं। कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे कहीं-कहीं रिफ्लेक्ट करती है, क्योंकि मेरे इंटरनेट की स्पीड ज़्यादा है इसलिए आपको वो शो नहीं हो पाती ज़्यादा टाइम के लिए। तो फ्रेंड्स वो इमेज आपको इस असेस फोल्डर के अंदर जो है वो इंपोर्ट करनी पड़ेगी। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने पहले से ही इमेज जो है गूगल पे सर्च करके उसको डाउनलोड कर रखा है। तो आपने इस तरीके की एक इमेज जो है, डिफ़ॉल्ट इमेज जो है, इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है इस असेस फोल्डर के अंदर। तो आप देख सकते हैं मेरी जो डिफ़ॉल्ट इमेज है वो मेरे प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो यहाँ पे इंपोर्ट हो चुकी है। अब आपने मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में जाना है और अपने प्रोजेक्ट की जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो सबसे पहले यहाँ पे रेडी करना है। तो चलिए सबसे पहले आपने ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू एक यूआई एलिमेंट सर्च करना है CollectionView, और इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है स्टोरी बोर्ड के ऊपर। अब मैं इस CollectionView के ऊपर जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो अप्लाई करूँगा। यहाँ से फोर साइड्स पे ज़ीरो ज़ीरो आपने अप्लाई करने हैं चारों कंस्ट्रेंट्स इस CollectionView के ऊपर। अब हमने साइज़ इंस्पेक्टर के अंदर जाना है और इसके जो CollectionView के सेल का साइज़ है वो आप अपने अकॉर्डिंगली कर सकते हैं, मगर आप कोशिश कीजिए विड्थ 200 यहाँ पे मेंशन कीजिए, हाइट 200, मिनिमम स्पेसिंग सेल के लिए 5, लाइंस के लिए 5, सेक्शन इंसेट टॉप पे 2, बॉटम पे 0, लेफ्ट पे 2, राइट पे 2। इस तरीके की जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आपने कर देनी है। अब आपने ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के अंदर सर्च करना है इमेज व्यू और इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है इस टेबल व्यू के अंदर सेल के अंदर, और इसकी जो विड्थ है वो आपने करनी है 180 बाय 180 इस तरीके से, और इसे अलाइन कीजिए बिल्कुल हॉरिजेंटली एंड वर्टिकली सेंटर में। एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाके यहाँ पे सेट कीजिए एक डिफ़ॉल्ट इमेज इस तरीके से।
अब हमने इस CollectionView का जो डेलीगेट एंड डेटा सोर्स है वो कॉन्फ़िगर करना है। तो CollectionView को सिलेक्ट करके कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। सबसे पहले डेटा सोर्स, फिर कंट्रोल की को यहाँ पे प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप और यहाँ पे delegate. Data source and delegate दोनों ही कॉन्फ़िगर हो चुके हैं। अब हमने इस CollectionView के सेल के लिए एक कस्टम क्लास जो है वो क्रिएट करनी है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ नई फाइल, कोको टच क्लास होगी, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और जो सुपर क्लास हमने यहाँ पे यूज़ करनी है वो हमने करनी है UICollectionView cell class, और ऊपर जो क्लास का नेम है वो आप कोई भी यहाँ पे रख सकते हैं। मैं यहाँ पे रख देता हूँ my CollectionView cell. Next पे क्लिक करेंगे और इसे क्रिएट करेंगे प्रोजेक्ट के अंदर। जो मेरी कस्टम क्लास है वो यहाँ पे बन चुकी है। अब हमने मेन डोर स्टोरी बोर्ड में जाना है और जो CollectionView का सेल है उसके साथ उसके साथ इस कस्टम क्लास को अटैच करना है। आइडेंटिटी इंस्पेक्टर में जाना है, सेल को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे जो क्लास आपने क्रिएट की है उसका थोड़ा सा नेम लिखने की कोशिश करनी है। एक्सकोड ऑटोमेटिकली सारे का सारा नेम जो है वो फेच कर लेगा। आपने एंटर प्रेस करना है। अब आपने एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाना है और इस सेल का जो आइडेंटिफायर का नेम है वो आप कोई भी यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। तो मैंने आइडेंटिफायर का नेम दे दिया सेल। जब कोडिंग में इसकी ज़रूरत पड़ेगी तब आपको जो आइडेंटिफायर का नेम यहाँ पे लिखा होगा वही सेम नेम आपको कोडिंग के अंदर जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। तो जब कोडिंग की रिक्वायरमेंट होगी तब मैं आपको वहाँ पे एक बार फिर से रिमाइंड करवाऊँगा इसके बारे में। अब हमने इस CollectionView और इस इमेज व्यू का जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करना है। तो उसके लिए मैं असिस्टेंट एडिटर में चलता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं साइड वाले पैनल्स को मैं हाइड कर देता हूँ ताकि आप क्लियरली यहाँ पे देख पाएँ। बाय डिफ़ॉल्ट जो क्लास ओपन हुई है वो है व्यू कंट्रोलर क्लास। तो इसके अंदर हमने इस CollectionView को सिलेक्ट करना है यहाँ से और कंट्रोल की को प्रेस करते हुए कीबोर्ड पे से इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और नेम आप आईबी आउटलेट का कोई भी रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे नेम रखा है माई CollectionView और इसे कनेक्ट कर देते हैं। अब हमने ऑटोमेटिक की जगह पे मैनुअल के थ्रू यहाँ पे जो क्लास ओपन करनी है वो करनी है my CollectionView cell class, और इसके अंदर हमने इस इमेज का सेल के अंदर जो इमेज है इसका आईबी आउटलेट क्रिएट करना है कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इस तरीके से माई इमेज व्यू, और इसे भी कनेक्ट कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने जो आईबी आउटलेट्स हैं वो क्रिएट कर दिए हैं। अब मैं फिर से स्टैंडर्ड एडिटर में चलता हूँ, साइड वाले पैनल्स को अनहाइड करते हैं और एक बार इसको सेव करते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से, ताकि कोडिंग करते वक्त जो हमने कॉन्फ़िगरेशंस की हैं वो रिफ्लेक्ट हो पाएँ आपके प्रोग्राम एप्लीकेशन के अंदर।
अब आप देख सकते हैं कि जो मेरी डॉग की जो WebAPI है उससे हमें जो डेटा मिलेगा वो बेसिकली इस जेसन फॉर्मेट के अंदर मिलेगा। तो ये जो जेसन फॉर्मेट है इसकी फुल फॉर्म है जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट नोटेशन। तो इसे हम डायरेक्टली एप्लीकेशन के अंदर यूज़ नहीं कर सकते, हमें इस डेटा को पहले Swift की स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करना पड़ेगा और बाद में उसे यूज़ कर सकते हैं अपनी एप्लीकेशन के अंदर। तो इसके लिए कन्वर्जन करने से पहले हमें एक स्ट्रक्चर क्रिएट करनी पड़ेगी अपनी ऐप के अंदर। तो मैं यहाँ पे एक स्ट्रक्चर क्रिएट करता हूँ। नई फाइल पहले क्रिएट करेंगे, फाइल Swift फाइल, फाइल का नेम आप कोई भी रख सकते हैं, मैंने डॉग डेटा रख दिया है, इसको क्रिएट करते हैं प्रोजेक्ट के अंदर। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ स्ट्रक्ट डॉग डेटा और प्रोटोकॉल यूज़ करूँगा कोडेबल, क्योंकि कोडेबल ही एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो हमें जेसन से Swift में कन्वर्जन और Swift से जेसन में कन्वर्जन की जो फंक्शनैलिटी है वो प्रोवाइड करता है। तो अब हम यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो मेंशन करेंगे। एक पहले एरे करेंगे यहाँ पे क्रिएट, फिर हमने स्टेटस नाम का एक स्ट्रिंग कांस्टेंट जो है वो यहाँ पे डिक्लेयर किया है। आपने कोशिश करनी है जो प्रॉपर्टीज़ के नेम्स हैं वो बिल्कुल मैच करने चाहिए जो जेसन में कीज़ हैं उनके साथ। जैसे यहाँ पे जेसन के अंदर मैं आपको दिखाऊं, पहले है मैसेज तो सेम नेम की प्रॉपर्टी मैंने क्रिएट की है, अब है स्टेटस तो सेम नेम की जो प्रॉपर्टी है वो मैंने यहाँ पे क्रिएट की है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेरी जो स्ट्रक्चर है वो क्रिएट हो चुकी है। आप चाहें तो वीडियो को यहाँ पे पॉज करके इसकी जो कोडिंग है वो नोट डाउन कर सकते हैं। अब मैं सेव करता हूँ इसे और अब हम जो Cocoapods उसके थ्रू जो है अपनी इस एप्लीकेशन के अंदर, तो चलिए फ्रेंड्स Cocoapods के थ्रू जो हमारी SDWebImage Library है उसको हम यहाँ पे एम्बेड करेंगे अपने प्रोजेक्ट के अंदर। तो इस प्रोजेक्ट को हम करेंगे क्लोज़, यहाँ से बंद कर देंगे पूरा प्रोजेक्ट। अब हमने टर्मिनल ओपन करना है, यहाँ से टर्मिनल सर्च करना है और इसे ओपन करना है। अब मैं इसे थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि आप कमांड्स जो हैं वो अच्छे से देख पाएँ। अब आपने जहाँ पे भी आपने प्रोजेक्ट को क्रिएट किया है अपने लैपटॉप के अंदर, उस फोल्डर को ओपन करना है। जैसे मैंने आ, आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे मैंने एक फ़ोल्डर क्रिएट किया है और इसके अंदर सारे का सारा जो प्रोजेक्ट है वो मैंने क्रिएट किया है। तो इस वाले फोल्डर को हमने यूज़ करना है। सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे एस डी, उसके बाद में स्पेस, फिर आपने जो फोल्डर प्रोजेक्ट का क्रिएट किया है उसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है टर्मिनल के अंदर। इससे होगा क्या, आपका पूरे का पूरा पाथ जो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे फेच हो जाएगा, आपको टाइप करने की कोशिश जो है वो नहीं करनी पड़ेगी। तो एंटर प्रेस कीजिए।
तो आप देखिए यहाँ पे हम फोल्डर के अंदर जो है वो जा चुके हैं। अब आपने लिखना है पोड इन इट, एक पोड फाइल क्रिएट करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे यहाँ पे। तो फिर से प्रोजेक्ट वाले फोल्डर में जाइए, आप देख पाएंगे कि एक पोड फाइल जो है वो यहाँ पे बन चुकी है। अब आपने इसको ओपन करना है टेक्स्ट एडिटर के अंदर, और इसको भी मैं जूम कर देता हूँ थोड़ा सा ताकि आप क्लियरली देख पाएँ। अब हमने यहाँ पे लिखना है पोड स्मॉल लेटर्स में और सिंगल कोट में लिखेंगे एस डी वेब इमेज, जो लाइब्रेरी का नेम है, उसके बाद में कोमा और उसके बाद में जो भी वर्जन आप यूज़ करना चाहते हैं उसका, जैसे मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा 5.0, क्योंकि मेरा जो एक्स कोड का वर्जन है वो थोड़ा सा पुराना है, इसलिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया 5.0। और इसको मैं एक बार अब सेव करता हूँ, इस फाइल को बंद करेंगे, इस फाइल को फिर से टर्मिनल में जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे पोड स्पेस देने के बाद इंस्टॉल और फिर एंटर प्रेस करना है। इस टाइम पे आपका जो इंटरनेट है वो ऑन होना चाहिए, क्योंकि तभी आपकी जो लाइब्रेरी की फाइल्स हैं वो डाउनलोड हो पाएंगी। यहाँ पे लिखा आ चुका है कि pod installed complete, installation complete. अब मेरा जो पोड है वो एम्बेड हो चुका है, जो SDWebImage Library है वो प्रोजेक्ट में एम्बेड हो चुकी है। अब मैं इस टर्मिनल को क्लोज़ कर देता हूँ और आप देख सकते हैं काफ़ी सारी फाइल्स नई जो हैं वो फोल्डर के अंदर बन चुकी हैं। पहले हम इस प्रोजेक्ट में मॉडिफिकेशन करते थे जो ये ब्लू कलर का है, मगर पोड इंस्टॉल होने के बाद इस तरीके का एक वर्क स्पेस यहाँ पे बन चुका है। अब हमने इस वर्क स्पेस को ओपन करना है और इसके अंदर जो है बाकी प्रोजेक्ट जो है वो क्रिएट करेंगे। तो मैं फिर से अपना जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के थ्रू। तो चलिए हमने अब कोडिंग की तरफ जाना है। जो डॉग डेटा की स्ट्रक्चर थी वो आपने पहले ही सीख ली है क्रिएट करनी। अब हम व्यू कंट्रोलर के अंदर जाएंगे और यहाँ पे बाकी कोडिंग जो है वो करेंगे। तो सबसे पहले ऊपर इंपोर्ट करते हैं यहाँ पे एस डी वेब इमेज, जो हमारी फ्रेमवर्क या लाइब्रेरी कह सकते हो वो। अब हमने यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट्स क्रिएट करने हैं, डॉग ऑल डेटा, ये होगा डॉग डेटा टाइप का ऑप्शनल। अब हमने एक एरे क्रिएट करनी है डॉग इमेज ऑल लिंक्स, इस तरीके से, और ये एक ब्लैंक स्ट्रिंग एरे होगी।
तो यहाँ पे इस तरीके से आपने पहले दो ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो क्रिएट करने हैं। अब मैंने क्योंकि WebAPI से डेटा को फेच करना है, तो WebAPI से डेटा को फेच करने के लिए मैं एक सेपरेट फंक्शन जो है वो क्रिएट करूँगा। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ फंक्शन फेच डेटा, और अब हम कोडिंग करेंगे let URL equal to URL string, और इसको पास करेंगे। जो WebAPI का यहाँ पे URL था इसको कॉपी करेंगे और इसको एज ए URL यहाँ पे पास करेंगे। चलिए पहली लाइन की कोडिंग हो चुकी है। अब हम यहाँ पे एक टास्क क्रिएट करेंगे URL सेशन की हेल्प के साथ, जो कि डेटा टास्क होगी। विद में इसको URL पास करेंगे, फोर्सली अनरैप करके। अब हमने करली ब्रैकेट्स और बाकी बैक स्पेस से डिलीट कर देना है। इससे हमारा जो कंप्लीशन हैंडलर का ब्लॉक है वो बन जाएगा। और जहाँ पे आपका कंप्लीशन हैंडलर क्लोज हो रहा है उसके बाद हमने इसको करना है रिज्यूम। हाँ, एक बार फिर से देख लेते हैं क्या दिक्कत है यहाँ पे। हाँ, पहले यहाँ पे हम तीन तरीके का जो डेटा है वो प्रोसेस करेंगे, डेटा, रिस्पॉन्स, एरर, इस तरीके से। इसको अब मैं सेव करता हूँ और अब नीचे लिखता हूँ टास्क डॉट रिज्यूम ऐसे। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं क्या कहता है ये। ओके, ये हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। एरर हमारी जो है वो यहाँ पे फिक्स हो चुकी है क्योंकि ये डिक्लेयर नहीं किया था हमने। अब हमने सबसे पहला काम करना है, गार्ड स्टेटमेंट की हेल्प के साथ डेटा को वैलिडेट करेंगे और एरर देखेंगे कि वो नील हो। अगर ऐसा नहीं होता तो एल्स ब्लॉक में डायरेक्टली हम एरर मैसेज जो है वो प्रिंट करवाएंगे। अगर डेटा वैलिडेट करते वक्त कोई प्रॉब्लम आती है तो एरर मैसेज आएगा और डायरेक्टली हम रिटर्न करेंगे। अगर डेटा प्रॉपरली वैलिडेट हो जाता है, गार्ड स्टेटमेंट सक्सेसफुली काम करती है, तो हम आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे डॉग डेटा टाइप का ऑप्शनल ऑब्जेक्ट। अब हमने डू ब्लॉक को यहाँ पे यूज़ करना है ताकि जेसन डेटा को स्ट्रक्चर में कन्वर्ट कर पाएँ, और अगर डू ब्लॉक में कोई एरर आती है तो उसे कैच ब्लॉक के थ्रू हम पकड़ेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे print statement error while decoding JSON into Swift structure, और इसे कॉन्कैटिनेट करेंगे एरर के साथ इस तरीके से। और जो हमारा डू ब्लॉक है उसके अंदर हम डेटा की डिकोडिंग करेंगे।
जेसन डिकोडर के थ्रू, और यहाँ पे लिखेंगे डॉग डेटा डॉट सेल्फ और फ्रॉम में लिखेंगे डेटा। चलिए अब इसको मैं सेव करता हूँ और मेरी जो एरर्स हैं वो ऑटोमेटिकली फिक्स होंगी। अब हमने कैच ब्लॉक के बाद लिखना है self dot dog all data. इसको हम डेटा कहाँ से प्रोवाइड करेंगे, डॉग ऑब्जेक्ट से। जो डेटा यहाँ पे निकल के आएगा वो डेटा हमने यहाँ पे इन दो ऑब्जेक्ट्स को जो है प्रोवाइड करना है, एक एरे को और एक ऑब्जेक्ट को। तो ऑब्जेक्ट को मैंने प्रोवाइड कर दिया है, अब मैं एरे को भी डेटा प्रोवाइड करूँगा। Dog image all links dog all data self लिखेंगे साथ में, क्योंकि कंप्लीशन हैंडलर में काम कर रहे हैं, और फोर्सली अनरैप करेंगे और साथ में लिखेंगे मैसेज। अब क्योंकि हम कंप्लीशन हैंडलर में काम कर रहे हैं तो मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ, जब आप कंप्लीशन हैंडलर के अंदर हों और आपने किसी भी यूआई एलिमेंट, चाहे लेबल हो, चाहे टेक्स्ट फील्ड हो, चाहे बटन हो, चाहे CollectionView है, उसमें अपडेशन करनी है तो आपको मेन थ्रेड में जाना पड़ेगा। और मेन थ्रेड में जाने के लिए यहाँ पे लिखेंगे dispatch queue dot main dot async और इसके अंदर लिखेंगे my CollectionView dot reload, इस तरीके से। तो फ्रेंड्स जो फेच डेटा फंक्शन था वो हमारा बिल्कुल रेडी है। आप चाहें तो वीडियो को पहले यहाँ से यहाँ तक पॉज करके इसकी नो, कोडिंग नोट डाउन कर सकते हैं। अब आप यहाँ से लेके यहाँ तक जो है इसकी कोडिंग नोट डाउन कर सकते हैं। और इस फेच डेटा को अब मैं कॉल कहाँ पे करूँगा, इस व्यू डिड लोड के अंदर यहाँ पे, ताकि जैसे ही एप्लीकेशन आपकी स्टार्ट हो तो ऑटोमेटिकली फेच डेटा जो है वो एग्जीक्यूट हो जाए। अब हमने CollectionView को इम्प्लीमेंट करना है तो उसके लिए हमें जो प्रोटोकॉल्स हैं उनको यूज़ करना पड़ेगा। तो सबसे लास्ट में चलते हैं यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा extension view controller UI CollectionView delegate UI CollectionView data source UI CollectionView delegate flow layout. तो ये तीन प्रोटोकॉल्स हमने यूज़ करने हैं। तो आपको पता ही है जब भी आपने प्रोटोकॉल्स को मेंशन करना है तो उनको कंफर्म करने के लिए, उन्हें उनके ऊपर खरा उतरने के लिए उनके जो कंपलसरी मेथड्स हैं वो कोड करने पड़ते हैं। तो आपको यहाँ पे फिक्स पे क्लिक करना है और जो कंपलसरी फंक्शंस हैं उनका जो स्केलेटन है वो यहाँ पे बन चुका है। इसके अलावा अगर कोई प्रोटोकॉल के रिलेटेड कोई और फंक्शन आपको रिक्वायर्ड है तो आप उनको भी कोड जो है वो कर सकते हैं।
तो सबसे पहला जो CollectionView का फंक्शन है जिसमें आप पैरामीटर देख सकते हैं, नंबर ऑफ आइटम्स जो हैं सेक्शन के अंदर कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे जितने एलिमेंट्स, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इस एरे के अंदर हैं उतने नंबर ऑफ जो आइटम्स हैं वो सेक्शन के अंदर होंगी CollectionView में। तो यहाँ पे मैं रिटर्न करूँगा dog image all links dot count इस तरीके से। तो पहला फंक्शन जो है वो हमारा कोड हो चुका है। अब हमने सेकंड फंक्शन इंप्लीमेंट करना है जिसमें आप पैरामीटर देख सकते हैं सेल फॉर आइटम ऐड। इसमें हम कोडिंग करेंगे कि हर एक CollectionView के सेल के अंदर हमने डेटा कैसे डिस्प्ले करवाना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ let cell equal to my CollectionView dot D Q reusable cell, identifier में सेल का नाम, फॉर में इंडेक्स पाथ और इसे टाइप कास्ट करेंगे my CollectionView cell class के थ्रू। अब आप कहेंगे यहाँ पे सेल कहाँ से आया, तो मैं आपको मेन डॉट स्टोरीबोर्ड में दिखाता हूँ कि जब हमने CollectionView का सेल इम्प्लीमेंट किया था तो यहाँ पे जो आइडेंटिफायर का नेम यहाँ पे लिखा था वही सेम नेम अब हमने कोडिंग के अंदर जो है वो यहाँ पे यूज़ किया है। अब हम यहाँ पे if let statement जो कंडीशन है वो यूज़ करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे इमेज का यूआरएल जो है वो चेक करेंगे, उसको डेटा कहाँ से आएगा, डॉग इमेज ऑल लिंक्स में से आएगा, कौन सा element index path dot row के थ्रू असेस करेंगे। अगर इफ़ हमारा ब्लॉक एग्जीक्यूट होता है तो हम सेल के इमेज व्यू के अंदर इमेज को डाउनलोड करवाने के बाद SDWebImage Library के थ्रू डिस्प्ले करवाएंगे। अगर ये वाला यूआरएल वैलिडेट नहीं हो पाता तो एल्स में हम डायरेक्टली लिखेंगे प्रिंट इनवैलिड यूआरएल और यहाँ पे लिखेंगे नो इमेज, एक प्रिंट करवाएंगे स्टेटमेंट आउटपुट विंडो के अंदर और सेल की जो माई इमेज है उसकी इमेज सेट करेंगे यूआई इमेज की हेल्प के साथ, जो एम्प्टी इमेज थी उसको। तो एम्प्टी इमेज आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे जो ये वाली इमेज है इसको हम डिस्प्ले करवाएंगे और एल्स के बाद रिटर्न करेंगे सेल को। और अगर कंट्रोल इस इफ़ ब्लॉक के अंदर जाता है तो हम यहाँ पे लिखेंगे cell dot my image view dot S D, उसका इमेज इंडिकेटर सेट करेंगे S D web image activity indicator की हेल्प के साथ ग्रे कलर। अब हमने उसकी जो एक्टिविटी इंडिकेटर की जो एनिमेशन है वो स्टार्ट करनी है। अब हमने आ, जो URL है उसकी हेल्प के साथ जो डेटा है, जो इमेज है उसको डाउनलोड करवाना है। S D dot set image जो फंक्शन है उसको हम कॉल करेंगे यहाँ पे इस तरीके से। विद में पास करेंगे इमेज URL, प्लेस होल्डर में ब्लैंक इमेज पास करेंगे, एम्प्टी इमेज, और उसके बाद में ऑप्शन में लिखेंगे कंटिन्यू इन बैकग्राउंड। कंप्लीटेड में नील पास करना है क्योंकि कोई भी कंप्लीशन हैंडलर यहाँ पे हम यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो ये कोड है बेसिकली मोस्ट इम्पॉर्टेंट। देखिए हमने कैसे एक लाइन में ही SDWebImage Library का एक फंक्शन यूज़ करके URL से जो इमेज है उसको डाउनलोड करवाया है अपने इमेज व्यू के अंदर। अब हमने जो माई इमेज व्यू है उसकी कंटेंट मोड प्रॉपर्टी जो है वो करनी है यहाँ पे स्केल टू फिल। और आप देख सकते हैं ओरिजिनल एप्लीकेशन के अंदर हमने हर इमेज को जो है राउंड में कन्वर्ट किया है, राउंड शेप में कन्वर्ट किया है। तो उसके लिए हम यहाँ पे लिखेंगे cell dot my image view layer dot corner radius, एक उसकी प्रॉपर्टी है, इसको हम पास करेंगे सेल की जो माई इमेज की जो हाइट है उसको डिवाइड करेंगे टू के साथ, ताकि राउंड शेप में जो इमेज है वो निकल के आए। तो फ्रेंड्स ये वाला फंक्शन भी हमारा जो है प्रॉपरली यहाँ पे आ, कोड हो चुका है। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके यहाँ पे इसकी नो कोडिंग जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं। अब हमने क्योंकि हर एक रो के अंदर जो दो इमेजेस हैं वो उनको हमने इक्वल विड्थ और हाइट में जो है वो डिवाइड किया है, तो उसको करने के लिए हमने तीसरा जो प्रोटोकॉल है उसका एक फंक्शन जो है वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट करेंगे। यहाँ पे आपने लिखना है size for item, enter press करना है और जो फंक्शन है CollectionView का उसका जो स्केलेटन है वो यहाँ पे बन चुका है, आप देख सकते हैं। इसमें मैं लिखूँगा let size equal to CollectionView dot frame dot size dot width, padding के लिए माइनस टेन करेंगे और डिवाइड करेंगे टू के साथ, और यहाँ पे रिटर्न करेंगे सी जी साइज़, और यहाँ पे हम लिखेंगे विड्थ, विड्थ हम लिखेंगे साइज़, हाइट हम लिखेंगे यहाँ पे साइज़, इस तरीके से। तो फ्रेंड्स जो हमारा तीसरा फंक्शन है वो भी हमने रेडी कर दिया है। अब हमने एक फंक्शन और रेडी करना है, क्योंकि कई बार होता क्या है जब हम फास्टली इसको स्क्रॉल करते हैं तो जो इमेजेस हैं वो एक दूसरे के ऊपर चेंज होती हुई, ओवरलैप होती हुई हमें नज़र आती हैं, क्योंकि पुरानी इमेज अभी डाउनलोड हो रही होती है, हम नई इमेज वहाँ पे प्लेस करवा देते हैं स्क्रॉल करते वक्त फास्टली, तो वो ओवरलैप सी नज़र आती हैं। उस चीज़ को रिमूव करने के लिए आपने करना क्या है, आपने एक फंक्शन यहाँ पे ओवरराइड करना है। माई CollectionView सेल के अंदर जाना है और यहाँ पे आपने लिखना है ओवरराइड प्रिपेयर फॉर रीयूज़। सबसे पहले सुपर को कॉल करेंगे, प्रिपेयर फॉर रीयूज़। अब आपने माई इमेज की जो इमेज है उसको सेट करना है यूआई इमेज की एम्प्टी इमेज के साथ, एम्प्टी इमेज, इस तरीके से आपने इसको सेव कर देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारी कोडिंग जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस वो भी रेडी है। तो मैं जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो यहाँ पे इसको सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे नेविगेशन कंट्रोलर भी ऐड कर देते हैं, ताकि टाइटल में भी हम जो टाइटल बार है उसमें हम डेटा को डिस्प्ले करवा पाएँ, एक इंफॉर्मेशन दे पाएँ यूज़र को। तो यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे SDWebImage Library and WebAPI, इस तरीके से। और इसका जो व्यू का जो कलर है वो भी मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ ताकि थोड़ा सा डिफरेंट ऐप जो है वो आपको लग पाए। तो इस ऐप को मैं बंद कर देता हूँ यहाँ पे और इस नई ऐप को बिल्ड एंड रन करते हैं और देखते हैं किस तरीके से ये जो ऐप है वो वर्क कर पाती है। यहाँ पे दो एरर्स निकल के आई हैं क्योंकि मेरा जो iOS है यहाँ पे सिमुलेटर के नीचे आप देख सकते हैं 12.2 है और जो xcode है वो भी पुराना है। तो मैं नई कोडिंग जो है वो यूज़ नहीं कर सकता इसके अंदर, इसलिए मैंने इसको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं iOS 13.0 के लिए है, तो मैं इसको डबल स्लैश लगा देता हूँ अनलॉक करने के बाद, और इस कोड को जहाँ पे एरर डिस्प्ले हो रही है उसको मैं एज ए कमेंट जो है वो यहाँ पे बना देता हूँ क्योंकि मुझे इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। फिर से बिल्ड करते हैं और अगर फिर से कोई एरर आती है तो उसको भी हम जो है कमेंट में कन्वर्ट करेंगे। चलिए इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ। अब जो लाइंस हैं वो ज़्यादा हैं तो फॉरवर्ड स्लैश इसको पहले अनलॉक करेंगे और फिर स्टार, और जहाँ तक एरर है वहाँ तक फिर से स्टार, और इस ब्लॉक को फॉरवर्ड स्लैश से क्लोज़ करेंगे। तो ये पूरा ब्लॉक मैंने कमेंट में कन्वर्ट कर दिया है क्योंकि ये iOS 13 के लिए है। अगर आपके पास नया वर्जन है xcode का एंड जो iOS का वर्जन है वो भी नया है, तो आपको फिर ये चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। मेरे पास जो वर्जन था वो पुराना था, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा बहुत जो है वो library के अंदर जो है वो चेंजेस किए हैं। तो ऐप हमारी सक्सेसफुली बिल्ड हो चुकी है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से एक्टिविटी इंडिकेटर भी यहाँ पर डिस्प्ले हो पा रहे हैं, क्योंकि मेरी इंटरनेट की स्पीड इस टाइम पे थोड़ी स्लो है। तो चलिए ये भी एक बढ़िया वे हो गया है कि आपको यहाँ पे नज़र आ पाया है कि किस तरीके से डेटा डाउनलोड होता है प्रोसेसिंग इंडिकेटर की हेल्प के साथ। तो आप देख सकते हैं ऐप बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रही है, डेटा प्रॉपरली यहाँ पे डिस्प्ले हो चुका है। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की एग्जांपल जिसमें हमने सीखा कैसे आप SDWebImage Library को यूज़ करके मल्टीपल इमेजेस को डाउनलोड करवा सकते हैं WebAPI से फेच किए हुए डेटा में से जो यूआरएल है उसको पिक करके। तो अगर आपको आज की एग्जांपल अच्छी लगी है तो जल्दी से इस video को लाइक कीजिए। अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही हम कोई नई वीडियो इस चैनल के ऊपर अपलोड करें उसका जो नोटिफिकेशन है उसी टाइम पे आपके पास जो है वो पहुंच पाए। तो चैनल के साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए। Thanks friends for watching our videos. मिलते हैं नेक्स्ट video के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। तब के लिए बाय बाय।